नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं आप आज का लव टिप, दिनांक एक अगस्त का खास लव टिप। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. क्या उपाय करना है आज के लव टिप में, क्या कौन सी राशियां आज भाग्यशाली हैं, किन राशियों के आज किस्मत के सितारे चमकेंगे और किन्हें आज रहना है बहुत सावधान, ये हम आपके लिए लेकर के हाजिर हैं। दिनांक एक अगस्त दिन शनिवार, शनि प्रदोष आज है। चंद्रमा आज मूल नक्षत्र में है, चंद्रमा पूर्वाषाढ़ में है। आज का दोनों प्रभाव आपके लिए बहुत शुभ हो, ऐसे हम ईश्वर से प्रार्थना भी करते हैं। शुरुआत करते हैं आइए आज के लव टिप से। क्या उपाय करना है आज के लव टिप में? दाहिने हाथ पर तीन चावल के दाने, कच्चे चावल के दाने रखने हैं। छोटी अंगुली से थोड़ा सा घी, हल्दी रखना है, अंगूठे से इसे छू देना है और तीन बार अपने पति या पत्नी, प्रेमी या प्रेमिका का नाम लेना है, थ्री टाइम्स। हाथ हटाइए, पीछे की तरफ फेंक दीजिए। पीछे कोई चावल पेड़ वगैरह हो तो वहाँ पे फेंकिएगा। सुबह सूर्योदय के बाद कभी भी यह उपाय करके आपको शुभता का अंदाज़ा लग जाएगा, अद्भुत आनंद का अंदाज़ा लगेगा, दिव्यतम अंदाज़ा लगेगा, महा मज़ा आएगा। ये सब प्रभाव अपने आप में ही बड़ा विलक्षण और प्रभावी होते हैं। लव टिप मेष से लेकर मीन तक कोई भी कर सकता है, बिना नहाए कर सकता है, इसमें नहाने की आवश्यकता नहीं है। नॉनवेज छोड़ना पड़ेगा। नॉनवेज खाने के बाद लव टिप असर नहीं करेगा, क्योंकि शनि राहु का प्रभाव नॉनवेज के साथ बढ़ जाएगा तो इसकी पॉजिटिविटी खत्म हो जाएगी। जैसे एक बूंद नींबू का पूरे दूध को फाड़ देता है, दूध खराब हो जाता है, उसी प्रकार से एक बाइट नॉनवेज की या अंडे की आपकी सारी सकारात्मक ऊर्जा को ख़त्म कर देती है। अन्न का असर होता है, खाने का असर होता है। बात करते हैं अब आज की तीन लकी राशियों की। नंबर तीन पर आज की लकी राशि है सिंह राशि, नंबर दो पर वृषभ राशि और नंबर एक पर आज की राशि धनु राशि। सिंह, वृषभ, धनु, आप तीनों को बहुत सारी शुभकामनाएं, लाड़ दुलार और प्यार। चर्चा करते हैं अब आज की तीन सावधान होने वाली राशियां। नंबर एक पर मिथुन राशि, भैया सावधान रहिए। नंबर दो पर कर्क राशि, आपको भी सावधान रहना है। और नंबर तीन पर कुंभ राशि, आप भी आज बहुत सावधान रहिए। आपके लिए मुश्किलें पैदा करने वाले लोग सामने आएंगे आज, कुछ न कुछ खतरा आपके लिए पैदा करेंगे। आपको बस सावधानी के साथ डट कर उनका मुकाबला करना है और मजबूती अपने हृदय से दिखानी है।
घर बैठे कुंडली दिखाने के लिए हमारे कार्यालय के दिए गए नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। आपको यहाँ आने की आवश्यकता नहीं है। वैसे आना चाहें तो गाज़ियाबाद का ऑफिस खुला है, बस दिए गए नंबर पर आपको कॉल या व्हाट्सएप करके बात करनी है। अर्जेंट बेसिस पे भी, वैसे तो 25 दिन का वेटिंग है, लेकिन अर्जेंट बेसिस पे आप 2 से 3 दिन के अंदर में भी बातचीत कर सकते हैं। फीस थोड़ी सी ज़्यादा देनी पड़ती है। बहुत बहुत आभार आपका, थैंक यू सो मच. नमस्कार, श्री राधे।